Hello lovies, नमस्ते, welcome और welcome back to my YouTube channel. कैसे हो आप लोग? I am back with another video and आज की वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ teenagers life saving hacks. So without much delay let's get started.
सबसे पहला हैक होगा हाई पोनीटेल हैक। अगर आप लोग भी इस तरीके से पोनीटेल बांधते हो ना एंड आप लोगों के भी बालों में बिल्कुल भी बाउंस, बिल्कुल भी वॉल्यूम नहीं आता, तो you must try this hack.
Don't worry, इसमें आपके बालों की कुछ भी हसल नहीं होगी। बस इसके लिए आप लोग जिस तरीके से वो बांधते हैं उसका पैटर्न चेंज करना है। आप लोगों को बस आपका सर आगे झुकाना है एंड आप लोगों को जो आप पोनीटेल बांधते हैं उसको आप लोगों को पीछे से नहीं बांधना है, आपके बालों को लेना है आपको आगे एंड देन आप लोगों को जो आप बो टाई कर रहे हैं आप लोगों को टाई करना है। इससे आप लोग तुरंत देख सकते हैं कि किस तरीके का वॉल्यूम एंड ऑटोमेटिकली पोनी कितनी हाई टाई हुई है। And that's it, it's that easy. आप लोग भले ही पोनी टाई कर लो या फिर कोई भी हेयर स्टाइल बना लो, बेबी हेयर्स की प्रॉब्लम्स तो हम सब लोग ही फेस करते हैं एंड इससे पूरा हेयर स्टाइल खराब दिखता है। बट कोई नहीं, बस आप लोगों को लेना है एलोवेरा जेल, थोड़ा सा लेना है एंड आपके कोम पे आप लोगों को इसको अप्लाई करना है एंड बस हल्के हाथों से आप लोगों को इसको कोम करना है एंड दैट्स इट. इससे आप लोगों के बेबी हेयर्स अच्छे से सेट हो जाएंगे एंड आपका हेयर स्टाइल भी ख़राब नहीं होगा। एंड सबसे अच्छी बात क्या है पता है, आप लोगों को हेयर सेटिंग स्प्रे यूज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्या आप लोगों के भी बाल इस तरीके से अनइवन लगते हैं उसको टाइट बांधने से या फिर कोई भी हेयर स्टाइल करने से? Then definitely this hack is made for you. बस आप लोगों को लेनी है कि यू पिन एंड इसको आप लोगों को सीधे कर लेना है। देन इस एक साइड से आप लोगों को बस आपके हेयर से इसको घुमाना है। इससे आप लोग हंड्रेड परसेंट इफेक्ट देखेंगे कि आप लोगों के जो भी बाल अनइवन दिख रहे हैं ना, वो तुरंत आपके बाल सीधे हो जाएंगे एंड आपका जो भी हेयर लुक है वो इवन दिखेगा एंड इससे आपका हेयर स्टाइल भी बिल्कुल नहीं बिगड़ेगा। नहीं तो यही अगर आप लोग आपके कोम्ब से करोगे ना तो आपके हेयर्स पीछे जाके फंस जाएंगे एंड पूरा हेयर स्टाइल आपका बिगड़ जाएगा। So next time definitely give it a try. अगर आपका भी काजल अच्छे से आपकी आंखों में सेट नहीं होता एंड थोड़ी देर के बाद अगर आपका काजल स्मज होता है तो ये हैक ज़रूर ट्राई करना। इससे आपका काजल भी लॉन्ग लास्टिंग रहेगा एंड स्मज भी नहीं होगा। इसके लिए आप कोई भी फेस पाउडर ले सकते हैं या फिर कॉम्पैक्ट पाउडर भी ले सकते हैं एंड बस आप लोगों को आपके अंडर आई पे इसको अच्छे से सेट करना है एंड देन आप लोग काजल अप्लाई करके देखना। इससे आपका काजल आंखों में अच्छे से सेट भी होता है, प्लस लॉन्ग लास्टिंग रहता है एंड ज़्यादा स्मज भी नहीं होगा। आई थिंक आप लोग क्लियरली डिफरेंस देख सकते हैं इस साइड के आई पे कितना अच्छे से काजल सेट हुआ है एंड वही दूसरी साइड पे थोड़ा स्मज भी हुआ है प्लस अनइवन भी दिख रहा है।
अगर आप एक टीनेजर हो ना तो मैं आप लोगों को ज़रूर ये सजेशन दूंगी कि डेली आप लोग लिपस्टिक मत अप्लाई करना। आप लोग क्या कर सकते हैं, बोरो प्लस या फिर वैसलीन अप्लाई कर सकते हैं। ये आपके लिप्स को नरिश्ड एंड मॉइस्चराइज रखने में बहुत हेल्प करता है। एंड उस पर आप लोग कोई भी अपना फेवरेट लिप बाम यूज़ कर सकते हैं। इससे आपके लिप्स पे टिंट भी आएगा, प्लस आपके लिप्स भी हेल्दी रहेंगे। So I think this is the safest option than lipstick. अगर आप लोगों के भी पेन पेंसिल एक जगह पे बैग में नहीं रहते हैं तो ये हैक आप लोगों के लिए ज़रूर काम आने वाला है। इसके लिए बस आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को दो रबर लेने हैं एंड आप लोगों को आपकी नोटबुक को दोनों साइड से इस तरीके से उसको अटका देना है। और बस आप लोगों को जितने भी पेन्स रखने हैं उसमें आप लोग रख सकते हैं। इवन आप आपके स्केल, शार्पनर, रबर, कुछ भी जो सामान है ना आपका, आप इस नोटबुक में अभी रख सकते हैं। इससे सारे पेन एक जगह पे रहेंगे एंड खो भी नहीं जाएंगे। Now more than hack, this information is very important. If you are teenager, you should and must avoid using foundation.
I know I know आप अभी अभी नए नए कॉलेज जाने लगे हो तो आपके दिमाग में तो ये होता है कि मुझे अच्छा दिखना है, मेरी स्किन फ्लॉलेस दिखनी है। इसके लिए आप कोई भी डे क्रीम यूज़ कर सकते हैं to your skin type.
According
I am showing this Garnier because I use this. No need of using this only, you choose it according to your skin type. दिन भर आप लोग कॉलेज या स्कूल में रहते हैं तो डेफिनेटली आपकी स्किन ऑयली तो होती होगी, राइट?
तो बस इसके लिए आपको एक टिश्यू आपके बैग में हमेशा रखना है।
एंड जब भी आपका फेस ऑयली दिखे बस आप लोगों को डैब डैब करके आपके फेस को क्लीन कर लेना है।
बस याद रखना कि आप लोगों को डैबिंग मोशन में ही क्लीन करना है, ना कि आप लोगों को वाइप करना है, तो आपके फेस की जितनी भी डर्ट है ना वो हर जगह पे फैल जाएगी एंड आपको इससे पिंपल्स भी आ सकते हैं।
नहीं
We all know कि आफ्टर हेयर वॉश हमारे बाल कितने ज़्यादा फ्रीजी होते हैं। मैंने भी अभी अपना हेयर वॉश किया है एंड आप मेरे बालों की हालत खुद ही देख सकते हैं और इन्हें संभालना एंड सुलझाना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता है। तो बस आप लोगों को क्या करना है, आपको लेना है सीरम, आप कोई भी ले सकते हैं, बस दो ड्रॉप आप लोगों को लेने हैं एंड आपके बालों पे इन्हें लगा लेना है। आप लोग क्लियरली एक साइड का डिफरेंस देख सकते हैं। तो बस यही कुछ सिंपल से हैक्स एंड टिप्स आप लोग ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। I hope you like the video, please like, share and subscribe to my channel. Bye bye.